तो भाई फानिली स्मैक डाउं की रेटिंग सामने आ गई और दोस्तों ये लाश विक से थोड़ी सी कम है बस वैसे शो तो कासी तकड़ा था जहाँ पर रेंडी ओर टन और रोमर रेंज का फेस आफ तो देखने को मिला ही था बलकि शोकिंगली एजे स्टाल का रिटन के साथ एक सानिका हिलतन की शुरुवात भी तो भाई शो कहीं से बेकार नहीं था लेकिन फिर भी लाश वीक से इस वीख की टोभी सी कम आई है दोस्तों लाश वीक से शमंग स्क्ट्रवाइब ने था लेगिन दोस्तों अपने आपको टू मिल्लियन के ऊपर सस्टेंग किये हुए खर दोस्तों अब बात करते हैं मंडे नाइट रॉ में होने वाले मैच के बारे में गुंथर वसेद दमीज के बीच आइसी चैंपेंशिप के लिए तो भाई लास्ट टाम जब इंका मैच हुआ था ना सर्वावी स्रीस में वहाँ पर तो गुंथर ने अपनी टैटल को सक्सेश्फुली रिटे लग रहा कि मीज उनको हरा पाएंगे वैसे आपको क्या ओपिनियन इस पर कौन जीतेगा इस मैच को हमको कमेंट सेक्शन में जबर बताएगा और अब दोस्तों हम बात करते हैं रोमन रेंस के बारे में तो भाई रेंडी ओर्टन ने पर रोमन रेंस को चैलेंज करी दिया लेकिन दोस्तों इस वक्त जो रिपोर्ट्स आर यह ना इसमें यह बताया गया है कि रेंडी ओटन के सासाथ एले नाइट और एजे स्टाइल के बीच में जी हां दोस्तों जो जीतेगा वही रोमन रेंस को चैलेंज करेगा रोयल लंबर में तो भाई फिर से ऐसा लग रहा यूँकि कुछ ऐसा ही टाइप के मैच प्लान हुआ करते थे ट्रिपल ट्रेट नंबर वन कंटेंडर शिप के लिए तो भाई नेश वीक के लिए तो काफी कुछ शांदार होने वाला है और वैसे भी दोस्तों मैच कोई भी हो किसी के साथ हो रोयल लंबर में तो हमको प्लावली के इंट्रेस्टिंग वीडियोस मिलती रहें